इन्डिया सकसेफ़लों लंचेज अगनीफोर बैलेस्टिक मिसाईल कहा पे उरी सामें अब दोर कलामा आईलांड से इनोंने फिर से एक लॉंच प्या है जिसको बोलते है अगनीफोर, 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 अगनीफोर का और रिवाइस बर्जन अभी अगनी-4 है क्या ये क्या क्या क्रती है एक इमीरूस की जाती है एंटी-बैलेस्टिक मिसाइल में इसका काम क्या है India recently conducted a successful test of अगनी-4 बैलेस्टिक मिसाइल from integrated trust range of चांदीपुरुरीजा कहा से है इसमें क्या होता है बच्चा इतने अच्छे से उड़ने के लिए इसको तीन चीज़े जाहे है सौलिड लिक्विड सौलिड सारे पेटरॉल चाहिए क्रायजेनिक इंजन चाहिए तो सारी चीज़े ने पास थी तो में बना कि कि अप्रेंट चार दोजार चॉबिस को इंडिया ने सक्सेस्पुली टेस्ट किया था अगनी प्राइम कर बता रहा था कि रात को भी चल सकती है यह दिखाता है कि इंडिया का डेलिकेशन है मॉडनर डिफेंस को और अच्छा करने के लिए और अपने आपको और डिफेंस पॉसिबल बनाने के लिए तो आपके पास एक अगनी प्राइम भी यह रहां रखने है वी है दो मिसाइल अगनी फोर अगनी फोर कें ट्रेवल अप्टू चार अजार किलो मेटर पेलोड दे कें करी न्युक्लियर वार है एक अजार किलो ग्राम कर एड हैस्टू स्टेश स्वालिट प्लेंग शिस्टम विच इंप्रोफ जैपोर इसको दो चर्णों में अगनी फोर इटिया इंडिकरेट्टएर बिसालिट्ट्रों में प्लेटिए और प्लेट्स ट्रेंड मुथ जो पहली बर टेस्ट की गया थी कि 2011 में तब से गेरा से आगे बढ़ते बढ़ते यहां तक पहुच गए अब यह हैं हमारे मिशन कि अब से पहले अगनी वन आई फिर अगनी टू आई फिर अगनी थी आई फिर अगनी फोर आई अगनी फाइव पे काम करने यह भी वबिशन आए अब अगनी फाइव मिसाइल की खासवाद क्या है द्यान से समझे ऑपरेशनल रेंज इसकी कितनी होगी इसकी होगी पच्पन सो से आठ हजार अगर अगनी फाइव आईगी तो तितनी होगी पच्पन सो से आठ हजार होगी वेट होगा पचास हजार किलोग्रम स्पीड होगी 2.4 में लेंद होगी 1.7, 17.5, 3-stage solid engine होगा, diameter 2 meter होगा, ठीक है, यह सारी चीज है, अभी इनको successfully अब खरा नहीं पाए, अगर नहीं फोड़ता क्या है, अगर फाइफार टेस्ट स्टार्ट हुआ है, आने बादे टाइम पे यह भी हमारे लिए काम कर लेगा, बहुत अच्छों कर लेगे और अगर 10-12-14,000 किनो मेटर फोच जाते हैं तो पूरा बड़ता होगा, आने ले टांपे मेरी बना देगा, अगर आदे, अगर आदे, एह अए अवाग्ली प्रसों वे अ कर दो एते हो वे अवाग्ले जो एते हैं